Hello friends, good evening to all. This is our youtube channel तैयारी beginners की। तो आज का जो सेशन रहेगा वो बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के थर्ड चैप्टर का फिफ्थ पार्ट रहेगा और लास्ट पार्ट अगर आपने वॉच नहीं किए तो उन्हें भी वॉच कर लीजिएगा और रिवीजन कर लीजिएगा। तो देखते हैं आज के क्वेश्चंस क्या-क्या रहेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, पावलोव ने प्रसिद्ध अनुबंधन का प्रयोग किस पर किया था? तो ये क्वेश्चन आई थिंक सारे वीडियोस में आया हुआ है, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसे आप आंसर आपको इसका याद भी हो गया होगा, तो कुत्ते पर किया था। इसका आंसर जो होगा वो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण स्थानांतरण क्या है? ए ऑप्शन है पर्यावरण से सीखना, बी ऑप्शन है नवीन कार्य सीखना, सी ऑप्शन है एक परिस्थिति से प्राप्त प्रशिक्षण का दूसरी परिस्थिति के सीखने में उपयोगी होना, डी ऑप्शन है विभिन्न प्रशिक्षकों में से भिन्न भिन्न कौशल सीखना। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन होगा सी ऑप्शन, एक परिस्थिति से प्राप्त परीक्षण वो सॉरी प्रशिक्षण का दूसरी परिस्थिति सीखने में उपयोगी होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंड व पुरस्कार की दंड व पुरस्कार बालक की इस प्रक्रिया में सहायक होते हैं। दंड व पुरस्कार पनिशमेंट एंड रिवॉर्ड बालक की किस प्रक्रिया में सहायक होते हैं? ए ऑप्शन है सामाजिक गत्यात्मकता में, सोशल मोबिलिटी में, समाजीकरण में, सोशलाइजेशन में, समाज में पृथक्कीकरण से, सेपरेशन से, उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा सोशलाइजेशन। ओके, ना ना तो इसका आंसर सेपरेशन होगा ना सोशल मोबिलिटी होगा, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा सोशलाइजेशन। पनिशमेंट एंड रिवार्ड अगर बालक को मिलता है, अगर किसी कार्य को के लिए उसे दंडित किया जाता है तो भी उसको इस बात का ज्ञान हो जाएगा कि ये कार्य गलत है, ये सही है, इसलिए हमें दंडित किया गया है। और अगर रिवॉर्ड दिया जाएगा तो वो अगर किसी कार्य को करता है और उसके लिए उसे रिवॉर्ड दिया जाता है तो वो उसके लिए और मोटिवेट होगा कि उस कार्य को और करेंगे और अच्छे से वो इस बात को समझ जाएगा, तो उसके समाजीकरण का जो है सहायक हो जाएगा वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन हेतु जब पुरानी आदत के स्थान पर नवीन आदत या कार्यविधि अपना ली जाती है तो इसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है नवाचार, बी ऑप्शन है अन्वेषण, सी ऑप्शन है प्रयोग, डी ऑप्शन है सुधार। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा नवाचार। ओके, नवीन आदत या कार्यविधि अपना ली जाती है तो उसे नवाचार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंड और पुरस्कार निम्नांकित कारण से समाजीकरण प्रक्रिया में सहायक होते हैं। ए ऑप्शन इनके भय व प्रोत्साहन से बालक क्रमशः समाज विरोधी कार्य नहीं करता है और सामाजिक कार्य करता है। बी ऑप्शन है ये सामाजिक कार्यों में प्रवृत्त नहीं होने देते। सी ऑप्शन है उन्हीं की सहायता से असामाजिक बना जा सकता है। डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा इनके भय या प्रोत्साहन से बालक क्रमशः समाज विरोधी कार्य नहीं करता है और वह सामाजिक कार्य करता है। तो ये बिल्कुल इसका अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवक्रमित अधिगम के प्रारंभकर्ता थे। तो अवक्रमित अधिगम के प्रारंभकर्ता कौन थे? तो ए ऑप्शन है नेड फ्लैंडर्स, बी ऑप्शन है स्किनर, सी ऑप्शन है फ्रॉवेल और डी ऑप्शन है सिडनी प्रेसी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा स्किनर का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टीमीडिया में आवश्यकता होती है। तो मल्टीमीडिया में किसकी आवश्यकता होती है? लाउड स्पीकर की, सीडी की, टेलीफोन की या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर है वो है बी ऑप्शन, सीडी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकाई शिक्षण पद्धति के मॉरिसन के पद बताए हैं। तो इकाई शिक्षण पद्धति के मॉरिसन ने पद क्या बताए हैं? तो ए ऑप्शन है इलेवन, बी ऑप्शन है ट्वेंटी और सी ऑप्शन है फाइव और डी ऑप्शन है फिफ्टीन। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा तो वो हो गए फाइव, सी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट होगा। इकाई पक्ष शिक्षण पद्धति के मॉरिसन ने पांच पद बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान छोटे अंशों को एक तार्किक क्रम में व्यवस्थित करने को अभिक्रम तथा इसकी संपूर्ण प्रक्रिया को अभिक्रमित कहते हैं, अवक्रमित अध्ययन कहते हैं। यह कथन किसने कहा है? ज्ञान छोटे अंशों को एक तार्किक क्रम में व्यवस्थित करने को अभिक्रम तथा इसकी संपूर्ण प्रक्रिया को अभिक्रमिक अभिक्रमित अध्ययन कहते हैं। तो यह कथन है ए ऑप्शन है स्टोफल का, बी ऑप्शन है एफ डी एल का और सी ऑप्शन है वेस्ले का, डी ऑप्शन है स्किनर का। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा स्टोफल का। स्टोफल नामक वैज्ञानिक ने कहा था कि ज्ञान छोटे अंशों को एक तार्किक क्रम में व्यवस्थित करने को अभिक्रम तथा इसकी संपूर्ण प्रक्रिया को अभिक्रमित अध्ययन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखीय अभिक्रमित शिक्षण प्रक्रिया में, रेखीय अभिक्रमित शिक्षण प्रक्रिया में आर का अभिप्राय है। तो आर का अभिप्राय क्या है? ए ऑप्शन है रीडिंग, बी ऑप्शन है रेस्पॉन्स, सी ऑप्शन है रिएक्शन और डी ऑप्शन है रिमेम्बरिंग। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा रीडिंग। रेखीय अभिक्रमित शिक्षण प्रक्रिया में आर का अभिप्राय क्या होता है? रीडिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम सूक्ष्म अध्ययन का प्रारंभ करने वाले विद्वान कौन थे? सर्वप्रथम सूक्ष्म अध्ययन का प्रारंभ करने वाले विद्वान कौन थे? ए ऑप्शन है डॉक्टर बुश, बी ऑप्शन है doctor A W D L N, C option है एचिसन और डी ऑप्शन जो है क्लेन वेस है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका doctor A W D L N. सर्वप्रथम सूक्ष्म अध्ययन का प्रारंभ करने वाले विद्वान थे doctor A W D L N. Next question है, मल्टीमीडिया है। ए ऑप्शन है अच्छे शिक्षण हेतु उपकरण, बी ऑप्शन है पाठ्य सहायक सामग्री, सी ऑप्शन है जनसंचार का साधन और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑल ऑफ दीज, मतलब कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहद कक्षा शिक्षण संबंधित है। तो ए ऑप्शन है बड़े बड़े कक्षा कक्ष से, बी ऑप्शन है शिक्षकों की अधिकता से, सी ऑप्शन है छात्रों के कम होने से, डी ऑप्शन है कक्षा में निर्धारित छात्रों की संख्या से अधिक छात्र। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा कि बृहद कक्षा शिक्षण से संबंधित होता है कि कक्षा में निर्धारित छात्रों की संख्या से अधिक छात्रों का होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम सूक्ष्म अध्यापन का प्रारंभ किया गया है। तो 1965 में, 1942 में, 1967 में, 1963 में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो होगा डी ऑप्शन। सर्वप्रथम सूक्ष्म अध्यापन का प्रारंभ जो किया गया था तो 1963 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण एक संबंध है जो विद्यार्थी के विकास में सहायता देता है, यह परिभाषा है। ए ऑप्शन है एन एल गेज की, बी ऑप्शन है राय वर्ण की, सी ऑप्शन है क्लार्क की और डी ऑप्शन है ब्रूबेकर की। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है उसका जो आंसर हो जाएगा तो वो हो जाएगा बी ऑप्शन राय वर्ण की। शिक्षण एक संबंध है जो विद्यार्थी के विकास में सहायता देता है, यह परिभाषा राय वर्ण जी के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण प्रक्रिया में चरों की संख्या है। तो ए ऑप्शन है चार, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है दस और डी ऑप्शन है तीन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा तो वो हो जाएगा तीन। शिक्षण प्रक्रिया में चरों की संख्या जो है वो है तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहारगत परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा किसने दी है? प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहारगत परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो ए ऑप्शन है स्किनर की, बी ऑप्शन है क्रो एंड क्रो की, सी ऑप्शन है गेट्स एवं अन्य की और डी ऑप्शन हो जाता है वुडवर्थ की। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा स्मिथ। जस्ट वेट, हाँ, इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा गेट्स व अन्य की। सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहारगत परिवर्तन ही अधिगम है, ये गेट्स व अन्य की परिभाषा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण अध्यापन कार्यों की एक ऐसी प्रणाली है जो अंतः पारस्परिक संबंधों के माध्यम से अधिगम लाती है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा जो है वो स्मिथ नामक वैज्ञानिक ने दी है। क्या परिभाषा दी है कि शिक्षण प्रशिक्षण अध्यापन कार्यों की एक ऐसी प्रणाली है जो अंतः पारस्परिक संबंधों के माध्यम से अधिगम लाती है, तो ये स्मिथ नामक वैज्ञानिक के द्वारा कही गई परिभाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न कौशल के ऊपर समस्त शैक्षणिक क्रिया की कुंजी निर्भर करती है। प्रश्न कौशल के ऊपर समस्त शैक्षणिक क्रिया की कुंजी निर्भर करती है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक के द्वारा दी गई है? तो ए ऑप्शन है कॉल्विन, बी ऑप्शन है पार्कर, सी ऑप्शन है एलन और डी ऑप्शन है क्विलिन तथा हन्ना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा एलन।
प्रश्न कौशल के ऊपर समस्त शैक्षणिक क्रिया, प्रश्न कौशल के ऊपर समस्त शैक्षणिक क्रिया की कुंजी निर्भर करती है, यह परिभाषा दी है एलन नामक वैज्ञानिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न सबसे बड़ा उत्तेजक है और यह अध्यापक को शीघ्र ही उपलब्ध हो जाता है, यह कहा था। तो ए ऑप्शन है जॉन डीवी ने, बी ऑप्शन है कॉल्विन ने, सी ऑप्शन है टी रेमेंट ने और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, कॉल्विन ने। प्रश्न सबसे बड़ा उत्तेजक है और यह अध्यापक को शीघ्र ही उपलब्ध हो जाता है, यह बात कही थी कॉल्विन नामक मनोवैज्ञानिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अच्छे प्रश्नों की विशेषता कौन सी नहीं है? तो ए ऑप्शन है स्पष्टता होना, बी ऑप्शन है निश्चितता होना, सी ऑप्शन है विशिष्टता होना और डी ऑप्शन है सो उद्देश्य होना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा निश्चित, जो निश्चितता है वो नहीं होना। निम्नलिखित में से अच्छे प्रश्नों की विशेषता कौन सी नहीं होती है कि जो निश्चितता है या कंस्टिट्यूएंसी है, जो आपकी जो कंसिस्टेंसी है वो नहीं होना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे कार्य निर्धारण का निम्नलिखित में से कौन सा गुण नहीं है? तो ए ऑप्शन है कार्य निर्धारण का स्पष्ट, बी ऑप्शन है कार्य निर्धारण का उपयोगी होना, सी ऑप्शन है कार्य निर्धारण का रुचिकर होना और डी ऑप्शन है कार्य निर्धारण का प्रेरक होना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा कार्य निर्धारण का स्पष्ट होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानाध्यापक स्वयं विद्यालय का निरीक्षक होता है, वह अपने निरीक्षण के द्वारा ए ऑप्शन है स्वयं की बनाई योजना का मूल्यांकन करता है, बी ऑप्शन है दूसरों के दोष निकालता है, सी ऑप्शन है दूसरों की आलोचना करता है और डी ऑप्शन है विद्यालय व्यवस्था की जानकारी करता है। तो वो क्या करता है कि जो ए ऑप्शन है इसका करेक्ट ऑप्शन है, प्रधानाध्यापक स्वयं विद्यालय का निरीक्षक होता है तो वह अपने निरीक्षक के द्वारा स्वयं की बनाई हुई योजनाओं का मूल्यांकन करता है। जो उसने योजनाएँ बनाई हैं, स्कूल में इम्प्लीमेंट की हैं, वो सही तरह से कार्य कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, उनका जो है मूल्यांकन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने का दायित्व है। ए ऑप्शन है प्रधानाध्यापक का, बी ऑप्शन है शारीरिक शिक्षक का, सी ऑप्शन है अध्यापक का और डी ऑप्शन है प्रबंध समिति का। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा अध्यापक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय का आधार स्तंभ होता है। ए ऑप्शन है अध्यापक, बी ऑप्शन है प्रधानाध्यापक, सी ऑप्शन है छात्र और डी ऑप्शन है स्थानीय नेता। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विद्यालय का जो आधार स्तंभ होता है वो होता है छात्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय के शिक्षकों की कार्यक्षमता विकसित करने के लिए प्रधानाध्यापक को क्या करना चाहिए? ए ऑप्शन है पुस्तकालय की स्थापना करनी चाहिए, बी ऑप्शन है संग्रहालय की स्थापना करनी चाहिए, सी ऑप्शन है छिद्रान्वेषण की स्थापना करनी चाहिए, मानवीय संबंध स्थापित करने चाहिए। तो विद्यालय में शिक्षकों की कार्यक्षमता को विकसित करने के लिए मानवीय संबंध स्थापित करने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी शिक्षक हेतु, प्रभावी शिक्षण हेतु शिक्षक तत्परता के नियम का अनुपालन करता है, इसका अर्थ है। तो ये ऑप्शन है बालक जिस कार्य को सीखने को तैयार है वह उसे सिखा, सीख लेगा। बी ऑप्शन है अध्यापक को छात्र की शंका समाधान हेतु तत्पर रहना चाहिए। सी ऑप्शन है ज्ञान तत्परता से नहीं क्रिया प्रतिक्रिया से आता है। डी ऑप्शन है त्वरित शिक्षण त्वरित अधिगम। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, बालक जिस कार्य को सीखने को तैयार है वह उसको सीख लेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुकरण व्यक्तित्व के विकास की प्रथम सीढ़ी है, ये किसने कहा है? अनुकरण व्यक्तित्व के विकास की प्रथम सीढ़ी है, यह बात किस वैज्ञानिक के द्वारा कही गई है? तो ए ऑप्शन है टीपी नन ने, बी ऑप्शन है कोहलर ने, सी ऑप्शन है गार्डनर ने, डी ऑप्शन है थॉर्नडाइक ने। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा टीपी नन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है, यह परिभाषा किसने दी है? तो ये ऑप्शन है वुडवर्थ की, बी ऑप्शन है कॉल्विन की, सी ऑप्शन है गिलफोर्ड की, डी ऑप्शन है स्किनर की। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो होगा सी, गिलफोर्ड की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है जो ए ऑप्शन है समस्त प्राणियों में पाई जाती है, बी ऑप्शन है एक उम्र विशेष के लोगों में पाई जाती है, सी ऑप्शन है समय के साथ शनैः शनैः कम हो रही है, डी ऑप्शन है अध्यापक से बालक तक आती है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, समस्त प्राणियों में पाई जाती है। सीखना एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है जो समस्त प्राणियों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम की सबसे अच्छी विधि है, तो अज्ञात से ज्ञात की ओर, बी ऑप्शन है अज्ञात से अज्ञात की ओर, सी ऑप्शन है ज्ञात से अज्ञात की ओर, या डी ऑप्शन है ज्ञात से ज्ञात की ओर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ज्ञात से अज्ञात की ओर। अधिगम की सबसे अच्छी विधि यही होती है, ज्ञात से अज्ञात की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के लिए सीखना क्या होता है? ए ऑप्शन है संतोषमय होता है, बी ऑप्शन है कठिन होता है, सी ऑप्शन है खेल खेल में होता है, डी ऑप्शन है हर तरह का होता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा खेल खेल में होता है। बच्चों का सीखना, अगर कुछ उन्हें सीखना है तो वो खेल खेल में ही सीख जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम का संप्रेषण होता है जब समानता हो। ए ऑप्शन है सीखने वालों में, बी ऑप्शन है लिंगों में, सी ऑप्शन है उम्र वर्ग में और डी ऑप्शन है कार्यों में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा उम्र वर्ग में। अधिगम का संप्रेषण उम्र वर्ग में होता है जब समानता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा कक्ष में प्रश्न पूछने से क्या होता है? ए ऑप्शन है विषय वस्तु जो होती है स्पष्ट होती है, बी ऑप्शन है सक्रियता बढ़ती है, सी समय नष्ट होता है, डी ऑप्शन अनुशासन भंग होता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा, सबसे सही आंसर इसका होगा सटीक, विषय वस्तु स्पष्ट होती है। अगर प्रश्न किए जाते हैं कक्षा में तो अगर कोई भी शिक्षक है बच्चे से प्रश्न करता है तो उससे उसे ये ज्ञात हो जाता है जो उन्होंने समझाया है वो बच्चे को समझ में आया है, जो विषय उस वस्तु उसे समझाई गई है वो स्पष्ट हुई है या नहीं, इसका पूरा पूर्ण ज्ञान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम के विकास में निम्न में से सबसे महत्वपूर्ण क्या है? ए ऑप्शन है व्यस्त विद्यालय कार्यक्रम, बी ऑप्शन है अधिक पाठ्यपुस्तकें, सी ऑप्शन है अधिगम प्रेरित वातावरण, डी ऑप्शन है उत्सुक माता पिता। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आंसर अधिगम प्रेरित वातावरण, अधिगम उत्प्रेरित वातावरण। अधिगम के विकास में सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? अधिगम उत्प्रेरित वातावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अध्यापक छात्र के मध्य किस संबंध को अच्छा समझते हैं? ए ऑप्शन है पिता पुत्र का, बी ऑप्शन है अफसर एवं सेवक का, सी ऑप्शन है मित्र का, डी ऑप्शन ग्राहक और दुकानदार का। तो ये तो बहुत ही इजी आंसर है और इसको आप सभी बता सकते हैं। इसका जो सी आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अध्यापक और छात्र के मध्य हमेशा मित्रवत संबंध होना चाहिए जिससे बच्चों को कोई भी डाउट क्लियर करने में प्रॉब्लम ना हो, <clears throat> नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक के लिए सर्वाधिक आवश्यकता आवश्यक विशेषता है। ए ऑप्शन है समाज सेवा, बी ऑप्शन है देश के प्रति अगाध प्रेम, सी ऑप्शन है विषय ज्ञान और डी ऑप्शन है आपका कठोर परिश्रम। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा विषय ज्ञान। जो भी विषय, जो भी तथ्य आप पढ़ा रहे हैं उसके बारे में आपको ज्ञात होना अति आवश्यक हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर वही शिक्षक प्रभावी माना जाता है जो ए ऑप्शन है अपने विषय में अच्छा हो, बी अच्छे व्यक्तित्व वाला हो, सी ऑप्शन है वार्तालाप में अच्छा हो, डी ऑप्शन है व्यवहार में प्रभावी हो। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा वह अपने विषय में अच्छा हो, जिस विषय का वो अध्यापक है उस विषय में वो बहुत ही अच्छा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको शिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण से क्या लाभ होगा? नौकरी मिल जाएगी, प्रमाण पत्र मिल जाएगा, सांसारिक ज्ञान बढ़ेगा या शिक्षक की योग्यता बढ़ेगी? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन वो होगा शिक्षण की योग्यता बढ़ेगी। आपको शिक्षक का प्रशिक्षण दिया जाएगा तो आपका जो शिक्षण की योग्यता है उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा है। तो ए ऑप्शन है कक्षा में शोरगुल, बी ऑप्शन है शिक्षक के स्तर पर भ्रांति, सी ऑप्शन है कक्षा में अधिक बाह्य व्यवधान, डी ऑप्शन है शिक्षण सामग्री का अभाव। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षण सामग्री का अभाव। कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा क्या होती है? शिक्षण सामग्री का अभाव। अगर शिक्षण सामग्री पूर्णतः नहीं होगी तो बच्चों को समझाने में बहुत दिक्कत आएगी और उसके बाद उनका विकास होने में अवरोध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण की निम्नलिखित तकनीकों में से किसमें मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरण का गुण पाया जाता है? ए ऑप्शन है कथन तकनीक, बी ऑप्शन है छात्रों में अन्योन्य क्रिया, सी ऑप्शन है छात्रों को करके सीखने के लिए कहना, डी ऑप्शन है खेल पद्धति। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा बी ऑप्शन। शिक्षण की निम्नलिखित तकनीकों तकनीकों में से किसमें मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरण का गुण पाया जाता है? तो छात्रों से अन्योन्य क्रिया में प्रावर्तिक अभिप्रेरण का गुण पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीता कक्षा चार की विद्यार्थी है, गणित में अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर रही है, हालाँकि अन्य विषयों में उसकी उपलब्धि अच्छी है, इसका संभावित कारण क्या हो सकता हो सकता है? ए ऑप्शन है लड़कियाँ गणित में कमजोर होती हैं, बी ऑप्शन है लड़कियों के लिए गणित आवश्यक विषय नहीं है, सी ऑप्शन है बच्चों को गणित सीखने के लिए अधिक बुद्धिमान होना आवश्यक है, गणित पढ़ाने के ढंग से कुछ समस्या है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा गणित पढ़ाने के ढंग में कुछ समस्या है। रीता कक्षा चार की विद्यार्थी गणित में अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर रखी है और और सारी सब्जेक्ट में अच्छे मार्क उसके आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसको गणित बहुत अच्छे से समझ में नहीं आ रहा, जो टीचर जिस मेथड से उन्हें पढ़ा रहा है वो समझ नहीं पा रही हैं, इस कारण उन्हें प्रॉब्लम आ रही है और उनके मार्क्स कम आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आत्म अनुदेशन पदार्थ का उदाहरण है? ए ऑप्शन है अभिक्रमित अनुदेशन, बी ऑप्शन है कंप्यूटर सहायी अनुदेशन और सी ऑप्शन है शिक्षण मशीन और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। आत्म अनुदेशन की बात हो रही है तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा, हाँ इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन। आत्म अनुदेशन पदार्थ का उदाहरण हो रहा है तो इसमें अभिक्रमित अनुदेशन, कंप्यूटर सहाय्य अनुदेशन, शिक्षण मशीन, ये सभी जो है आत्म अनुदेशन के उदाहरण हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी संप्रेषण का सिद्धांत यह बताता है कि विभिन्न परिस्थितियां मानव को विभिन्न प्रकार से प्रभावित करेंगी। बी ऑप्शन है संप्रेषण के बाद संदेश देने वाले को पुष्टि पोषण मिलेगा।
सी ऑप्शन है संप्रेषण प्राप्त करने वालों की क्षमता पर निर्भर करता है, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा डी ऑप्शन, उपरोक्त सभी। प्रभावी संप्रेषण का सिद्धांत विभिन्न परिस्थितियां मानव को विभिन्न प्रकार से प्रभावित करता है। संप्रेषण के बाद संदेश लेने वाले को पुष्टि पोषण मिलेगा। संप्रेषण प्राप्त वाले, प्राप्त करने वाले छात्रों की जो प्राप्त करने वाले की क्षमता पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अनुदेशन प्रौद्योगिकी की विषय वस्तु है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? अभिक्रमित अनुदेशन, समूह शिक्षण, सी ए आई या सी ए एल, और डी ऑप्शन है मीडिया और छपाई उपकरण। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रमित अनुदेशन अनुदेश का विचार सर्वप्रथम दिया गया था। ए ऑप्शन है प्रेसी के द्वारा, बी ऑप्शन है स्किनर के द्वारा, सी ऑप्शन है रेमंड के द्वारा, डी ऑप्शन है स्काउडर के द्वारा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा प्रेसी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्किनर की पुनर्बलन की विचारधारा यह है कि ए ऑप्शन है सही उत्तर पर पुनर्बलन देने से आगे सही उत्तर देने की संभावना और बढ़ जाती है। बी ऑप्शन है व्यवहार आ, सामने आ जाने के बाद पुनर्बलन दिया जाता है, पहले नहीं। सी ऑप्शन है उपरोक्त दोनों और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसके जो ए और बी ऑप्शन है वो दोनों करेक्ट है। स्किनर के पुनर्बलन की विचारधारा कहती है कि सही उत्तर पुनर्बलन देने के आगे से सही उत्तर देने की संभावना और बढ़ जाती है, व्यवहार सामने आ जाने के बाद पुनर्बलन दिया जाता है, उसके पहले नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रमित अधिगम में अधिगमकर्ता के व्यवहार को ढाला जाता है। तो ए ऑप्शन है पुनर्बलन द्वारा, बी ऑप्शन है नियंत्रण द्वारा, सी ऑप्शन है श्रृंखला क्रिया द्वारा, डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अभिक्रमित अधिगम अधिगमकर्ता के व्यवहार को ढाला जाता है पुनर्बलन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अच्छा अधिगम है जो कि ए ऑप्शन है ज्ञानी अध्यापक द्वारा दिया जाए, बी ऑप्शन है छात्र स्वयं प्राप्त करे, सी ऑप्शन है शैक्षिक प्रौद्योगिकी के प्रयोग द्वारा दिया जाए और डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन। सबसे अच्छा जो अधिगम होता है वो यही होता है कि छात्र स्वयं उसको प्राप्त करे। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, अधिगम उद्देश्य की प्राप्ति के लिए निम्न सभी की आवश्यकता पड़ती है सिवाय। ए ऑप्शन है उचित शिक्षण युक्तियों के चयन की, बी ऑप्शन है उचित शिक्षण रणनीतियों के चयन की, सी ऑप्शन है उचित सहायक सामग्री के चयन की और डी ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। ओके, तो आपको होमवर्क में ये करना है कि इस क्वेश्चन का सही सही आंसर आपको सर्च करना है। अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। अगर नहीं आता है तो उसे सर्च कीजिए, उसे नोट कीजिएगा और उसे याद कर लीजिएगा। ओके, एंड आपको हम पढ़ पढ़े कह ही देते हैं कि आपको वीडियो टू टाइम्स कम से कम वॉच करना चाहिए। एक बार नॉर्मल स्पीड में देख लीजिएगा, अगेन आप स्पीड इंक्रीज़ करके वॉच कीजिएगा, जिससे आपको रिवीजन तुरंत के तुरंत हो जाए। और अगर आप तुरंत से रिवीजन कर लेते हैं तो आपको तुरंत से याद भी हो जाता है। ओके, एंड पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, उसका टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, टिकटॉक हेलो ऐप पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, शेयर चैट, डेलीमोशन एंड ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आप ऑडियो रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी ऐप इंस्टॉल कीजिए, उसे उस पर तैयारी beginners की सर्च करके फॉलो करके वहाँ से ऑडियो रिवीजन करते रहिएगा। वीडियो यहाँ देखेंगे, ऑडियो रिवीजन वहाँ करेंगे, तो आपकी तैयारी जो है वो टेन टाइम बेटर ग्रो कर जाएगी और आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेनिफिट्स करेंगी। ओके, तो आपकी कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, उसका आंसर कर दिया जाएगा आपको संभवतः, और जो क्वेरी होगी उसको फुलफिल करने का पूरा प्रयास किया जाएगा। ओके, और आप घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपना अपने परिवारजनों का ख्याल रखिए और निरंतर आगे बढ़ते रहिएगा। मन में हमेशा जुनून रखिए, हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, तभी चैन से बैठेंगे। और चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और शेयर भी करें वीडियो को, और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे नोटिफिकेशन आपको तुरंत से तुरंत मिलती रहे। ओके, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। Thank you.